नमस्कार हिंदुस्तान मैं आपके साथ आर्जे पुनम शर्मा और आप सुन रहे हैं रेडियो हिंदुस्तान जी हां हाजिर हूँ आपके साथ आपके पास लेकर रोजगार सम्मंदित कुछ समाचार कुछ जानकारी रोजकार हिंदुस्तान तो पहले खबर की और रुक करते हैं जो कि है अगनी पत से इंडियन आर्मी इंडियन एर फोर्स इंडियन नेवी उम्र सीमा इसकी बताई जा रही है 17 से 21 साल इसकी वेकेंट सीट जो खाली रिक्तिस्थान है लगबग इसमें 46 हजार बताई जा रहे ह क्वालिफिकेशन जो इसमें मांगी है 10 पास लास्ट अब इसकी नहीं बताई गई है अप्लाई फीस इसमें कुछ भी नहीं है सेल्री की बात करें तो 30 हजार से 40 हजार तक इसकी सेल्री है और आपको जो भी अनॉंस होते हैं सैनिक के भत्ते होते हैं वो आपको सारे इसमें मौका दोनों को मिलेगा महिला वो पुरुष दोनों एपलाई कर सकते हैं लेकिन महिलाओं के लिए केवल मात्र नेवी में ही सेलेक्शन होगा वा पुरुषों के लिए आर्मी एयर फोर्स दोनों में अधिकार दिया गया है अगर सेल्री की बात करें तो पहले तीस हजार वा चौथे साल आपको 40,000 मिलेगी। साथिसाथ आपको 21,000 पर मंत हर महीने प्रती महा मिला करेंगे वा चौथे साल में आपको 28,000 हाथ में आया करेंगे। जिसका कि 30% फंड में कट जाएगा। लगबग 9,000 रुपे आपके फंड में कट जाएगे। और 30% ही सरकार अपनी ओर से मिलाएगी। इस प्रकार जब आप चौथे साल में बहार आएगे तो आपके हाथ में 11,000,000 रुपे आपको फंड के दिये जाएगे। साथ ही सामाने भत्ते जो भी एक सैनिक के होते हैं जो भी उने एनाउंसेस मिलते हैं वो भी सभी आपको अगनी वीरो को मिलेंगे। लास्ट एट अंतिम तारिक जो इसकी बताई जा रही है वो 10 जुलाई 2022 बताई जा रही है। फॉर्म फीस आपकी 200 से 500 रुपे तक की है सबी के लिए सेलरी की बात करें तो 36,000 रुपे से शुरू होती है। आपको इंसेंटिव जो भी भत्ते होते हैं वो पूरे मिलेंगे। मेल फीमेल आप दोनों इसके लिए ट्राई कर सकते हैं सीट के लिए। तीसरी खबर के ओर रुप करते हैं राजिस्तान स्ताफ सेलेक्शन से हैं जिसकी एज लिमिट उम्र सीमा इसकी बताई जा रही है कम से कम अठारावश अधिक्तम 40 साल। पोस्ट इसमें जो निकली है वो निकली है 5550। क्वालिफिकेशन आपकी मांगी है बार्मी पास CPE-D, डिप्लोमा इन OPE-D, डिग्री BPE-D की लास्ट रेट अंतिम्ति थी जो आपकी बताई जा रही है 22 जुलाई 2020 है। फॉर्म फीस इसमें थाईसो से साड़े चार सो रुपे तक है। और अधिक जानकारी के लिए आप इसकी डिजिटल साइट पर जाकर जादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही मुझे दे इजाजत, रोजगार संबंदित, समाचार, कोई और नए विशे, नई जानकारी लेकर दुबार आपके साथ हाजिर होंगी। आप सुनते रहे रेडियो हिंदुस्तान।